जय हिंद दोस्तों, बता दूं अभी अभी एक बड़ी खबर आ रही है कि मनीष कश्यप को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन मैं बता दूं, बहुत सारे चैनलों पे ये बात कही जा रही है कि बेतिया एसपी ने उन्हें कोर्ट जाने के दरमियान गिरफ्तार कर लिया है।
तो बड़ी खबर आ रही बेतिया से, यूट्यूबर मनीष कश्यप गिरफ्तार हुआ है।
लेकिन ये बातें अब चैनल वाले भी भ्रामक फैला रहे हैं।
ये बड़ी जानकारी, जगदीशपुर से गिरफ्तारी हुई है।
जिस कदर मनीष कश्यप को जो तमिलनाडु में घटना का भ्रामक फैलाने के आरोप में, वैसे तो वो घटना सत्य थी, कहीं ना कहीं इस पे बिहार पुलिस की मंशा क्या थी और सरकार के दबाव में आकर उस पर झूठा आरोप लगाया गया और कहीं ना कहीं उसे फंसाया गया।
ये बड़ी खबर सामने आ रही है, मनीष कश्यप की गिरफ्तारी हुई है। सरेंडर करने के लिए कोर्ट जा रहा था और समर्पण करने इस दौरान कोर्ट जा रहा था। बेतिया एसपी उपेंद्र नाथ वर्मा ने गिरफ्तार किया है। जमानत की याचिका खारिज होने के बाद फरार चल रहा था। पश्चिम चंपारण की डीआईजी और एसपी भी मौके पर मौजूद है।
लेकिन अब जो चैनल वाले कह रहे हैं, मैं इसका पुष्टि के साथ कहता हूं कि जो कुछ चैनल वाले कह रहे हैं कि मनीष कश्यप को पुलिस ने धर दबोचा और गिरफ्तारी कर ली गई है, इसमें कितनी सच्चाई है।
ये बड़ी और अहम जानकारी सामने आ रही है इस वक्त की बड़ी खबर, बेतिया से यूट्यूबर मनीष कश्यप गिरफ्तार।
तो बिहार पुलिस का ऑफिशियल पेज पर, जो आधिकारिक पेज है फेसबुक का, उस पर खुद बिहार पुलिस ने इस बात को अपलोड किया है कि वो जगदीशपुर थाने में उन्होंने आत्मसमर्पण किया है।
तो जगदीशपुर से ये गिरफ्तारी हुई है। ये बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। सरेंडर करने के लिए कोर्ट जा रहा था।
तो फिर ऐसे जो चैनल हैं जो भ्रामक फैलाते हैं, तो फिर उन पे कार्रवाई अब क्यों नहीं की जाएगी। मैं वीडियो में दिखाऊंगा कि जी बिहार झारखंड ने किस तरह कहा कि मनीष कश्यप को कोर्ट जाने के दरमियान धर दबोचा गया। तो फिर ऐसे लोग जब किसी के विषय पर उल जलूल स्टेटमेंट देते हैं न्यूज़ चैनल होने के बावजूद भी, अगर मनीष कश्यप पे झूठा आरोप पे या किसी सत्य भ्रामक फैलाने पे अगर केस हो सकता है, तो फिर उसके खिलाफ न्यूज़ चलाने वाले जो कह रहे हैं कि पुलिस ने उसे धर दबोचा है, जबकि खुद ने पुलिस स्टेटमेंट दिया है कि वो जगदीशपुर थाने में, बेतिया के जग ओपी थाना क्षेत्र है, और उसमें जाकर के जो उनका कांड संख्या है जीरो तीन दो हज़ार तेईस और जीरो चार दो हज़ार चौबीस के कारण EOU की टीम और बिहार पुलिस की टीम के दबाव के कारण उन्होंने जो सरेंडर किया है, खुद आत्मसमर्पण किया है, तो फिर ऐसी न्यूज़ चैनल वाले क्यों भ्रामकता फैला रहे हैं। और एक बात कहते हैं, जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंका करते, लेकिन कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव ने यही काम किया है। खुद के घर पे ईडी बैठी हुई है, सीबीआई बैठी हुई है, खुद में चारा घोटाला, अलकतरा घोटाला, लैंड फॉर जॉब घोटाला, ऐसे हजारों करोड़ की लूट मार करके, और एक ईमानदार आदमी जब उसको उछालता है, जब उसको दिखाने की कोशिश करता है, तो कहीं ना कहीं पूरी सरकार तिलमिला जाती है, क्योंकि आने वाले समय में पता नहीं क्या हो उनके साथ। और एक छोटी सी धमकी पे जब मनीष कश्यप ने कहा था कि उनको जेल हो जाएगा, उसके तीन महीने छः महीने बाद ही सरकार गिर जाएगी, 180 दिनों का टाइम दिया है। इस बात को सुन के पूरा सरकार बौखला गया और तेजस्वी यादव इतना हताश हो गए कि उन्होंने कुर्की जब्ती की भी जो बिहार पुलिस को आदेश दिया, और बिहार पुलिस ने इस बात को लेकर के, और ये तरीक भी नहीं सोचा कि बिहार पुलिस जो मनीष कश्यप हैं, उनके पिताजी एक देश के सेवा में आर्मी हैं, और उनके घर कुर्की जब्ती की जाने की जो सूचना दे दी गई। और बता दूं, जो मनीष कश्यप का अकाउंट था वो फ्रीज कर दिया गया ताकि वो आ, कम से कम घूम नहीं सके और उनका खर्चा पानी जो है बाहर रहने का वो नहीं होगा। और मात्र बयालीस लाख रुपया मिला। आप सोच रहे होंगे मात्र बयालीस लाख रुपया मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भैया उनके छः छः यूट्यूब पे चैनल हैं, जो उनकी अर्निंग है ना, वो अर्निंग पूरे खानदान के अर्निंग को अगर मिला दें हम तेजस्वी यादव के, अगर जो लीगल है तो उससे कहीं ज़्यादा है। तेजस्वी यादव जितना कमा लेते हैं सरकारी फंड हटा के, घोटाला हटा के मैं बात कर रहा हूँ, जितना उनका सैलरी होगा उप मुख्यमंत्री का, कहीं ना कहीं अकेले मनीष कश्यप उससे कई गुना कमा लेते हैं यूट्यूब चैनल से, एडसेंस से। लेकिन ये बात ऐसे मूर्खों को कहाँ पता जो नौवीं फेल हैं, उनको क्या पता कि यूट्यूब पे अर्निंग कैसे होती है, यूट्यूब पे वीडियो कैसे डाला जाता है। उनको तो लगता होगा कि 40 लाख रुपए मिले तो ये भी कहीं ना कहीं मनीष कश्यप के अकाउंट में फंडिंग होगा। लेकिन मनीष कश्यप ने खुले चुनौती दिया है कि आप भी उनके पे ईडी बैठा सकते हैं, चेक करें, अगर उनके पास कोई ऐसा धन संपत्ति मिले तो उन्हें जेल और कारावास होनी है। लेकिन आपका क्या होगा 25 मार्च को तेजस्वी यादव, आप ये सोच लें। वैसे तो एक कहावत बहुत प्रसिद्ध है कि चिड़ियाघर में जब शेर पिंजरे में होता है तो बच्चे भी उस पर पत्थर मार जाते हैं, लेकिन जब खुले जंगल में वही शेर घूमता है तो लाखों जानवर उसके बस एक पांव के टाप से थर्रा जाते हैं। तो यही है, जब तक शेर पिंजरे में रहेगा तब तक बच्चे भी उस पर पत्थर मार के जाएंगे, लेकिन जिस दिन शेर आज़ाद हुआ फिर ऐसे जानवर अपने आप को बचाने के लिए किधर भागेंगे और उनका शिकार तो सुनिश्चित है। उसी वैसा ही हो रहा है पूरा मामला। में जिस तरह हम लोग देख रहे हैं कि छोटे-छोटे माइक वाले भी अब जिस तरह भड़काऊ भाषण देते हैं, अब मनीष कश्यप को चैलेंज दे रहे हैं, पता नहीं ये क्या है उनका। वही मैं जो कहावत बताई, ये कहावत ही है कि जब शेर पिंजरे में होता है तो बच्चे भी पत्थर मार के जाते हैं, यही वाला कहावत हो रहा था। लेकिन अभी तक ऐसा कोई जुर्म नहीं है जो कि साबित पूर्णतः हो पाया है। आरोप में मनीष कश्यप जेल में जा रहे हैं और खुद उन्होंने आत्मसमर्पण किया है। अगर कहीं ये सत्य नहीं हुआ तो फिर ऐसे लोगों का क्या होगा जो इल्जाम लगाए गए। वैसे तो हम लोग मांग करते हैं जितने भी प्रेस वाले हैं, ये सिर्फ मनीष कश्यप के लिए नहीं, क्योंकि मनीष कश्यप तो एक बहाना है, पूरा मीडिया को सरकार को दबाना है। यही है कि क्योंकि हम सच ना दिखाएं तो बहाना शुरू तो कहीं से करना होता है। तो बड़े-बड़े चैनल जो संचालक हैं, खासकर यूट्यूब और फेसबुक पे, उनको अगर दबा दिया जाए तो डर से छोटे जो क्रिएटर हैं वो कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को नहीं फैलाएंगे। तो इससे हम लोग डरने वाले नहीं हैं। और जो सच्चाई होगी, जो हमारा संवैधानिक अधिकार है, क्योंकि सिर्फ नेता को ही संवैधानिक अधिकार नहीं मिला है कि वो एक दूसरे पर कटाक्ष करें, वही अधिकार हमारे पास भी है। हमारे पास भी फंडामेंटल राइट्स है और हमारे पास भी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है। तो हम लोग भी उतना ही आवाज़ उठाएंगे जितना एक नेता अपने बचाव में उठाता है। तो हमें भी आवाज़ उठाने के लिए कोई नहीं रोक सकता। लेकिन कितना हद तक रोकेगी ये जो जंगल राज वाली सरकार है, हम लोग भी देख लेंगे। क्योंकि जब जब देश में सच्चाई को दबाया गया है उस वक्त बुराई परास्त हुई है। याद रखिएगा, रावण कितना ही बलशाली था, लेकिन राम के एक बाण ने उसका तहस नहस कर दिया और हनुमान ने लंका को जरा के राख कर दिया था। तो सत्य हमेशा असत्य पे विजय पाता है।
दुनिया गवाह है, इतिहास गवाह है, जो सच्चा है वह हमेशा टिका है, झूठ तो झूठ तो राख हो जाता है। इसे ज़्यादा कुछ नहीं कहना, आप लोग को भी नहीं घबराना है कि अगर मनीष कश्यप जेल चले गए हैं तो फिर एक डर का माहौल बन जाएगा पत्रकारों में, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग बुलंद आवाज़ के साथ सच्चाई के लिए हमेशा खड़े रहें और बुराई के खिलाफ लड़ें, ताकि जो भी भ्रष्टाचारी हैं वो भ्रष्टाचार करने से कतराएंगे। जय।